नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Traditional Zaika पे और आज हम बनाने जा रहे हैं white pasta. तो आइए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको लेना होगा एक कढ़ाई, उसमें डालना होगा पानी और उसमें डालना होगा एक चम्मच नमक। फिर उसके बाद मैं यहाँ पे स्प्रिंग वाला Pasta ले रही हूँ और इसे बॉईल करने के लिए चढ़ाती हूँ। ध्यान में रखें कि पानी ठंडा हो तब Pasta को ना डालें, पानी जब हल्का गर्म हो जाए तभी Pasta को डालें। अब ये देखिए Pasta में अच्छे से बॉयल आ गया है। इसको एक बार चेक कर लें। ये जब बीच से काटेंगे आप तो इसमें एक वाइट सा दागी बना रहेगा। अगर वाइट दागी बना रहता है तो समझेगा कि ये अंदर से अभी भी कच्चा है, इसको और पकना है। अगर ये पूरा अच्छे से कट जाए तो समझ जाइएगा कि ये पक गया है। अब Pasta को पानी को अलग कर दे और जैसे ही पानी को अलग करेंगे तुरंत ही ठंडा पानी उसमें डाल दे ताकि वो एक दूसरे से चिपके ना और उसका जो कुकिंग प्रोसेस है वो अच्छे से कम्प्लीटली बंद हो जाए। तो देखिए यहाँ मैं ठंडा पानी से भी इसको अच्छे से वॉश कर दी हूँ ताकि ये चिपके ना। अब मैं एक दूसरा कढ़ाई ले ली हूँ और उसको गर्म होने के लिए चढ़ा दी हूँ। उसमें दो चम्मच ऑयल डाली हूँ और उसमें फिर बारीक कटा हुआ लहसुन डाली हूँ। अब मैं एक मीडियम साइज़ का प्याज को क्यूब शेप में काट के उसको डाली हूँ। ये देखने में बहुत ही सुंदर लगता है पर इसे काटना ज़्यादा डिफ़िकल्ट नहीं है, बस इसका एक एक कली को निकाल देना है। अब मैं ज़रूरत के अनुसार सब्ज़ी ले ली हूँ। मैं यहाँ पे गाजर ली हूँ, बीन्स ली हूँ, मटर ली हूँ और ब्रोकली ली हूँ। थोड़ा थोड़ा क्वांटिटी में इसे ले, ज़्यादा एकदम भर के सब्ज़ी ना डालें। अब मैं इसको हल्का सा नमक भी डाल दी हूँ इसमें ताकि सब्ज़ी जो है वो जल्दी से सॉफ्ट हो जाए। एक चम्मच काली मिर्च का पाउडर भी डाली हूँ और इसको अच्छे से सौटे करते रहें। इसको एकदम ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, हल्का सा बस पकने देना है ताकि उसका जो कच्चापन है वो दूर हो जाए। एक मिनट के लिए आप इसके ढक के छोड़ दें तो ये अच्छे से पक जाएगा। देखिए पक गया है, इसको अब अलग रख दें। अब मैं एक दूसरा कढ़ाई ले ली हूँ, उसमें मैं butter ले ली हूँ। अब देख सकते हैं क्वांटिटी कितना है butter का, क्योंकि इससे ही आपका वाइट सॉस बनेगा। Butter जैसे मेल्ट हो जाए तो उसमें दो तीन चम्मच मैदा को डालें और उसको कंटिन्यू चलाते रहें। मैदा को आपको इसी में सिकाई करना है, butter में ही। आप इसका ध्यान रखें कि एकदम मैदा ब्राउन ना हो जाए, लेकिन हल्का सा उसका कच्चापन दूर हो जाए। आपको अगर लगे कि मैदा ज़्यादा हो गया है और butter कम हो गया तो बाद में butter डाल के इस तरह से चला सकते हैं जैसे मैं चलाई हूँ। देखिए इसका कंसिस्टेंसी ऐसा हो जाना चाहिए। इसके बाद आपको उसमें दूध डालते जाना है, थोड़ा थोड़ा करके दूध मिलाया और उसको अच्छे से मिक्स करते रहे ताकि उसमें लम्स ना पड़े। मैं यहाँ एक कप दूध मिलाई हूँ। आप अपने हिसाब से देखें, दूध ऐसे मिलाए कि ज़्यादा ये जो सॉस है ये ज़्यादा पतला ना हो जाए, एकदम पतला भी नहीं होना चाहिए और ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं होना चाहिए, क्योंकि आप जब Pasta डालेंगे इसमें तो Pasta ऐसा होना चाहिए कि वो क्रीमी टाइप दिखे।
आप देख सकते हैं इसका कंसिस्टेंसी कैसा दिख रहा है।
अब इसमें मैं एक चम्मच नमक डाल दी हूँ, एक चम्मच काली मिर्च का पाउडर, एक चम्मच chilli flakes और हाफ चम्मच oregano डाली हूँ। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लें।
देखिए ये कितना क्रीमी दिख रहा है। ये ऐसा ही टेक्सचर बिल्कुल रहना चाहिए, तभी आपका white Sause Pasta का जो असली मज़ा है वो आएगा। आपका वाइट सॉस बन के तैयार हो गया है। अब बस इसमें Pasta को मिलाने का देरी है। अब सबसे पहले आप आपका जो सौटे किया हुआ सब्ज़ी है उसको डाल दें। सब्ज़ी को अच्छे से मिलाने के बाद फिर उसमें Pasta को जो आप बॉईल करके रखे थे उसको मिला दें। इन दोनों को अच्छे से मिक्स करना है आपको, एकदम अच्छे से मिक्स हो जाना चाहिए, मतलब अंदर अंदर तक एकदम सब्जियों के अंदर और Pasta के अंदर तक एकदम क्रीम जो है उसका वो चला जाना चाहिए। देखिए इसी तरह से आपको मिक्स कर लेना है और अब आपका White Sause Pasta बनके तैयार है। इसे गरम-गरम सर्व करें, ऊपर से हल्का सा chilli flakes और oregano को डाल के सर्व करें। ये देखने में बहुत सिजलिंग लगता है और बहुत ही यम्मी लगता है खाने में। सो इसे आप घर पे ज़रूर बनाएं और हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपका White Sause Pasta कैसा बना है। और ऐसे ही डिलीशियस recipes देखने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।